नमस्काव समचार इंडिया में आपका स्वागत है मैं श्वेता दोभाल आपके साथ आज बात करते हैं खेल जगत की देरदून के लिटल मास्टर क्लब के खिलाडियों ने शांदार प्रदशन करके फाइनल मैच में 60 रनों से जीत अपने नाम की आपको बता दें कि बरेली के MB स्कूल में लिटल मास्टर क्लब और बेसिक क्रिकेट अकैडमी के बीच तीन दिवसिया मैच खेले गए जिनमें तीनों मैचों में लिटल मास्टर क्लब ने जीत हासिल की उत्री भदोई की टीम के ओपनर सुमित ने शुरुवात में एक ओवर में चार चोंके लगा कर एक अच्छी शुरुवात की थी लेकिन बाकी खिलाडी जादा देर तक मैदान में टिकने में नाकाम्याब रहे जिसके कारण बदोई की टीम 94 रन बनाकर ही ओल आउट हो गई थी कलब के अध्यक्ष और कोच नरेंदर शाह बताते हैं कि इस जीत में सभी खिलाडियों का खास योगदान रहा जहां एक तरफ सुनील गुसाई ने शतक जड़कर 120 रन की लंबी पारी खेली तो वहीं अमन ने 35 और हार्दिक ने 15 रनों का योगदान दिया गेनबाजों ने भी अपना बहतरीन प्रदर्शन किया जिसमें हरी, निखिल और कार्दिक ने 2, देवांश और हार्दिक ने 1 विकेट लेकर जीत अपने नाम की फाइनल मैच में भी लिटल मास्टर क्लब का दबदबा विरोधी ट्रीम पर बना रहा जिसमें गेनबाज हरी ने अपनी नियंत्रिक गेनबाजी से 4 विकेट लेकर अपना योगदान दिया तो वहीं अमन कुमार ने 45 रनों की पारी खेली सीरीज के अंत में सबी खिलाडियों को उनके बहतरीन प्रदेशन के लिए सम्मानित किया गया जिसमें प्रत्युष गेडी को मैन आफ दा सीरीज हरी और रूति प्रताप प्रावत को मैन आफ दा मैच सुनील गुसाइं को बेस्ट पेट्समैन दिवानशु को बेस बॉलर तो हादिक जोशी को तेज गती में रन मनाने के लिए पुरुस्कृत किया गया इस अफसर पर मुख्य अथिती के रूप में बीके सुरेंदरनात, नरेंदर शाह, आयोजक, अभिशेद, चौरस्या और कई अन्य लोग मौजूद थे इस रिपोर्ट में बस इतना ही देखते रहे है समचार इंडिया खबर से लेकर असर तक धन्यवाद